हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to the channel perfume Guru. आज हम करने वाले हैं धमाका कुछ बढ़िया बजट फ्रेंडली perfumes के साथ। आपको पता ही है WILD STONE अपनी एक इंडियन कंपनी है जो बजट फ्रेंडली डिओड्रेंट्स और perfumes बनाती है। एक ऐसी पब्लिक को केटर करती है जो लोग अच्छे perfumes पसंद करते हैं लेकिन बजट उनका कम है। कम बजट में इस तरीके के designer परफ्यूम के क्लोन्स लाना यही WILD STONE ने अभी तक किया है, कुछ भी ओरिजिनल नहीं किया है, लेकिन क्योंकि लोगों को ये perfumes भाते हैं, कम दाम पर एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, इसलिए हम लोग ये रिव्यूज़ बनाते हैं। और इनका नाम है Aqua, then there is Pyro and then there is Terra. I hope कि इसमें तीन ही हो क्योंकि मुझे तीन ही मिले। एंड थैंकफुली इस बार मैंने पूरी पूरी बॉटल्स नहीं मंगाई। हालांकि ये इतने महंगे हैं नहीं perfumes, लेकिन it's always wiser to save on perfumes. आपको भी सजेस्ट करूंगा क्योंकि ये ऑप्शन ये कंपनी दे रही है जो मैं सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ। देखिए, अगर कोई भी कितनी भी महंगी कंपनी है, अगर आपको सैम्पल्स दे रही है, इस चीज़ को हमें अप्रिशिएट करना चाहिए क्योंकि हम लोग को मौका मिल जाता है कम पैसे खर्च करके perfumes को ट्राई करने का। और जब ये ऑप्शन अवेलेबल है तो इसका पूरा फ़ायदा उठाइए। इसलिए मैंने WILD STONE की वेबसाइट से ही ये तीनों मंगाए हैं। ये तीनों आप ऑर्डर कर सकते हैं और बहुत कम दाम, मुझे लगता है तीन सौ चार सौ रुपये में I think, या उससे भी कम में ही I think कुछ सेल वेल चल रहा था तो दो दो सौ निन्यानवे ऐसे कुछ में मैंने मंगा लिया। तो वही एक्सपेक्टेशन लेकर चला था मैं, कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लेकर नहीं चला था। सबसे पहले मैंने ट्राई किया Aqua को। चलिए Aqua की बात कर लेते हैं। Aqua यानी कि वाटर। वाटर एक ऐसा परफ्यूम है जो बहुत वाइडली अवेलेबल है। designer perfumes की दुनिया में एक बहुत ही पॉपुलर सेंट है, उसी का ये क्लोन लगा मुझे and the quality was quite decent. Yes, sharpness नहीं है, straight from the word go, यानी कि शुरुआत में आप बता सकते हैं कि किस परफ्यूम का क्लोन है। थोड़ा भी अगर आपको designer perfumes के साथ एक्सपीरियंस रहा होगा तो this is a very accurate clone of the very popular Bleu de Chanel by Chanel. Bleu de Chanel एक है तो एक बहुत ही पुराना फ्रेग्रेंस दोस्तों शनल का, लेकिन अभी जिस ब्लो दी शनल को हम जानते हैं, फ्रेंच में ब्लो का मतलब ब्लू ही होता है, तो वो I think two thousands का प्रोडक्ट है या नाइन्टीज़ का होगा, but I think two thousands का ही प्रोडक्ट है। फिर uh, उसमें सबसे पहले ओदी टॉयलेट आया था, फिर ओदे परफा आया या ऐसे कुछ जो भी उल्टा हुआ। Then there is a pure parfum edition जो थोड़ा सा डिफरेंट है, बट एसेंशियली जो इनका डीएनए है वो सेम है। बहुत इजीली कोई बता बता सकता है कि ये फ्रेग्रेंस जो है ब्लो दी शनल। इसके कुछ जो एलिमेंट्स हैं वो हमेशा आपको ऐसे फ्रेग्रेंसेज में मिलते हैं। काफ़ी पॉपुलर क्लोन है, क्लोन कंपनीज बहुत एंजॉय करती हैं ब्लो दी शनल को क्लोन करना। तो क्या इस पर्टिकुलर परफ्यूम पर पैसा लगाना वर्थ है? तो देखिए दोस्तों, एक्यूरेसी बहुत बढ़िया है। आपको इनिशियली एक शार्प लेमन वायलेट लीफ का नोट मिलता है, जैसे कि डेविडॉफ को कूल वाटर में मिलता है। ऑलमोस्ट वही साबुनी क्लीन सोपी टाइप का एक फ्रेग्रेंस है, शार्प और हर्बल। लेवेंडर की भी खुशबू आ रही है, यानी कि लेवेंडर लेवेंडर की खुशबू भी सोपी होती है, साबुनी होती है, शार्प होती है, पाउडरी होती है, नाक को चुभने वाली होती है। बहुत अच्छी क्वालिटी का लेवेंडर हो तो अलग चीज़ है, बट इस प्राइस पॉइंट पर या designer प्राइस पॉइंट पर भी Lavender is just like this. Then आपको इसमें लेमनी नोट मिलेगा बहुत ब्रीफली, फिर वो गायब हो जाएगा। उसके बाद what is left of it is just the super sharp and amped up powerful molecule of ambroxan, जो एम्बरग्रिस का सब्सटीट्यूट है डिज़ाइनर फ्रेग्रेंसेस में या कन्वेंशनल फ्रेग्रेंसेस में। तो एम्बरग्रिस के नोट कैसा होता है? एम्बरग्रिस दोस्तों एक नेचुरल मटेरियल है जो समुद्र में पाया जाता है, तो नेचुरली उसमें समुद्र की खुशबू होती है, थोड़ा नमकीन होता है, थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि मॉइस्चरस होता है। ऐसा लगता है कि उसमें हल्की सी मिठास भी है, समुद्र का आ, जो नमकीन जो कह लीजिए एक जो टेस्ट होता है समुद्री पानी का, वो आपको नमकीन नोट्स भी वहाँ पे थोड़े से सॉल्टी नोट्स मिलते हैं, और एक स्वीट हल्की सी ठंडी ठंडी हवा जैसी एक ओशियानिक उसमें खुशबू होती है। तो वो एम्ब्रॉक्सन जो है अगर बहुत कम मात्रा में इस्तेमाल किया जाए तो एम्ब्रॉक्सन वैसे एक जेनेरिक फार्मूला दोस्तों, बहुत सारे एम्ब्रॉक्सन के अलग अलग ब्रांड्स जो है फार्मूला बनाते हैं। एम्ब्रोफिक्स के नाम से आता है और सेटलॉक्स के नाम से आता है। सेटलॉक्स भी एक रिप्लेसमेंट है उसका, तो सारे एक जैसे हैं दोस्तों, भरा पड़ा है इसमें एम्ब्रॉक्सन। शनेल और डियोर फ्रेग्रेंसेज में एम्ब्रॉक्सन बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ होता है। आपने बार बार नोटिस किया होगा कि अगर इस तरीके के लेमन और लैवेंडर और एक आध फ्लोरल नोट्स मेंशन कर देते हैं, ये अगर स्किन पर लग जाए तो आपको वो, और सिंथेटिक सैंडलवुड, यस, तो एक कभी कभी गर्मी में ना बहुत सावर स्मेल होती है, इसीलिए मुझे ब्लो द शनेल की सीरीज़ पूरी पसंद नहीं। लोगों में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बट यूजुअली ब्लो द शनेल लेने वाले कौन से लोग हैं? जो लोग फॉर्मल उस फॉर्मल ओकेजन्स पे उस फ्रेग्रेंस को लगाते हैं, ऑफिस लगा कर जाते हैं, इन जनरल भी अगर उस परफ्यूम को लगाते हैं तो एसी एनवायरनमेंट में रहते हैं। बट जब आप धूप में बाहर निकलेंगे तो यूजुअली आप देखेंगे कि इसके जो मरीन नोट्स हैं और जो ड्राई हल्का सा हल्का सा जो सिंथेटिक सैंडलवुड का जो वुडी स्मेल आता है ऐसे फ्रेग्रेंसेस से, वो सावर हो जाता है स्किन पर। स्पेशली इसका एक डिओड्रेंट भी हुआ करता था मेरे पास ब्लो द शनेल का, उसके साथ भी यही प्रॉब्लम थी। बट अगर हम बात करते हैं कि ये फ्रेग्रेंस कैसा है तो बहुत अच्छा एक्यूरेट क्लोन है। अगर आपके पास अरमाफ का टैग हिम फॉर मेन कभी रहा हो, एक सस्ता क्लोन था, बहुत पुराना क्लोन है अरमाफ का, वो अभी भी सस्ता मिलता है, उतना लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, but it is a very कह सकते हैं कि decent clone of Bleu de Chanel. आपको पता चल जाएगा ब्लो द शनेल क्या है। तो this is a clone of Bleu de Chanel, this is what I feel. और फिर हल्की हल्की इसमें सीडर और वाइट मस्क की जो खुशबू आती है ड्राई डाउन में, एम्ब्रॉक्सन की जो मिठास है, that feels nice. Initially नाक को चुभता है, but it is a very accurate clone. इस प्राइस पॉइंट पर मिल रहा है। अब रही performance की बात, ऑनेस्टली इसका performance बहुत ही पुअर लगा मुझे मेरी स्किन पर इस मौसम में, जबकि ऑलमोस्ट थर्टी डिग्री से अभी गर्मी ऊपर नहीं जा रही है। मुझे फाइव आवर्स मिला था performance, जिसमें projection for the first half an hour to forty five minutes था। और ये कंप्लेंट हमने बहुत सारे WILD STONE फ्रेग्रेंसेस के साथ पहले भी देखा है। So this is not a very long lasting perfume, but आप इसको अभी फॉल या प्री विंटर में इंजॉय कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि इंडियन समर में सर्वाइव करेगा, so it is up to you.
बट एक्यूरेसी क्लोन की अच्छी लगी मुझे। अगर आप सोचते हैं कि ये शार्पनेस आपको ब्लडी शनल में नहीं मिलेगी, ब्लडी शनल क्योंकि एक महंगा परफ्यूम है, एक रेप्यूटेड ब्रांड का है, तो वो चीज़ भूल जाइए, क्योंकि वो फ्रेग्रेंस भी इतना ही नाक को चुभने वाला और शार्प है। Next is a much better fragrance from Wild Stone which is called Terra. Terra का मतलब बता दूं दोस्तों, टेडी एर्मेस। क्यों बोलते हैं टेडी एर्मेस? एक बहुत ही पॉपुलर फ्रेग्रेंस है। थोड़ा सा ऐसे ब्लू designer फ्रेग्रेंसेस हटके एक आर्टिस्टिक फ्रेग्रेंस निकाला था एर्मेस ने। काफ़ी ऐसे आर्टिस्टिक फ्रेग्रेंसेस उन्होंने निकाले हैं। अब जेनेरिक हो गया क्योंकि इसके क्लोन्स मार्केट में आ गए हैं और कुछ ऐसे सस्ते ब्रांड्स के भी मैंने क्लोन्स आपको बताए, जैसे कि कलर बार का एक ब्लैक वेटिवर था जो इस परफ्यूम का क्लोन था। तो this is a very very accurate clone of Terre d'Hermes. और मैं कहूँगा इसमें कुछ एलिमेंट्स मुझे टॉम फोर्ड ग्रे वेटिवर के भी मिलते हैं। I am a big fan of Tom Ford's Grey Vetiver. उसका परफ्यूम एडिशन भी है मेरे पास, जिसकी मैं बात करूँगा because because that is a beautiful scent, beautiful beautiful scent. अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, तो जो ओदे परफ्यूम कॉन्सेंट्रेशन आया था लगभग वैसी खुशबू, लेकिन बहुत ही इंटेंस, लॉन्ग लास्टिंग और रिफाइंड खुशबू, उसकी मैं बात करूँगा। थोड़ा सा मच्योर है। So this is a beautiful clone of Terre d'Hermes. अब अच्छी बात क्या है कि एक्यूरेसी तो है ही ज़बरदस्त। मैंने इस परफ्यूम को कल ही लगाया था और ज़बरदस्त performance मिली थी। स्वीटनेस है इसमें। इनिशियली जो आपको ग्रेप फ्रूट और सिट्रस लेमन की जो कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन जो हमने देखा है कि बाकी फ्रेग्रेंसेस में थोड़ा सा सावर हो जाता है, जैसे कि ब्लडी शनल, यहाँ पर वो चीज़ नहीं है। रसासी फ़तान की मुझे याद आती है, उसमें एक ब्यूटीफुल ओपनिंग है, बट वो टेर डी एर्मेस से थोड़ा सा हटके मैं कहूँगा फ्रेग्रेंस है। The opening is not at all like Terre d'Hermes. यहाँ पर वो आपको ऑरेंजीनेस मिल रहा है, संतरे की खुशबू मिल रही है, एक बेहतरीन उसके साथ ग्रेप फ्रूट की मिठास मिलती है, काफ़ी सिल्की स्वीट। इसमें जो एम्ब्रोक्सिन, इसमें जो आईसो ई, ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं जो परफ्यूम में एक कह लीजिए कि एक एम्बरग्रिस की क्वालिटी तो देते हैं, लेकिन बहुत ही पावरफुल डिफ्यूजन एजेंट्स भी हैं, यानी कि परफ्यूम को थोड़ा सा ना प्रोजेक्ट करवाते हैं, बाहर निकालते हैं, यानी कि ज़्यादा लोग इस खुशबू को एक्सपीरियंस कर पाएंगे। आपके चारों तरफ एक बढ़िया वाइड बबल रहेगा सेंस का, वो आपको इस फ्रेग्रेंस में मिलेगा। So this is one of the best clones of Terre d'Hermes with hints of Tom Ford's Grey Vetiver. Actually सच में इस प्राइस पॉइंट पर मैं बहुत इंप्रेस्ड हूँ, स्पेशली इसकी performance है। इसी वेदर में जहाँ पर मुझे Aqua ने पाँच घंटे की लॉन्जेविटी दी, जिसमें बहुत ही सॉफ्ट प्रोजेक्शन था, ये मुझे आठ से दस घंटे तक का performance इस परफ्यूम ने दिया, which is quite shocking because Wild Stone perfumes जो है बजट माइंडेड लोगों के लिए हैं, इसीलिए उसमें performance नहीं होती। नेचुरली एसेंशियल ऑयल की मात्रा बहुत कम होती है, अल्कोहल की मात्रा ज़्यादा होती है। But this perfume is the sweet spot and it is the most excellent value for money clone that you can get. Middle East के आप सेंट्स लगाते हैं, लेकिन मैं पहली बार कहूँगा कि एक इंडियन अप्रोचेबल मास ब्रांड जिसमें एक अच्छा क्लोन है, जिसकी performance बहुत ज़बरदस्त है, the quality is top class. तो बढ़िया एसेंशियल ऑयल। अब ये तुक्का हो सकता है, लक लक से कह लीजिए या एक्चुअल इंटेंशन होगी, क्योंकि ब्लू दी शनल वैसे भी बहुत लॉन्ग लास्टिंग नहीं, बट this टेर डी एर्मेस अपने आप में एक लॉन्ग लास्टिंग परफ्यूम है। इस परफ्यूम में जो नोट्स हैं दोस्तों, जो मिड नोट्स में वो वेटिवर के ड्राई हर्बल नोट्स आते हैं, then it becomes a soft cedarwood sandalwood note. But जो सिट्रस और जो ग्रेप फ्रूट की जो पावरफुल ब्यूटीफुल ओपनिंग है इस फ्रेग्रेंस में, पता नहीं कौन सा फिक्सेटिव इस्तेमाल किया है क्लोन कंपनी ने या जो भी है, वो बिल्कुल ड्राई डाउन तक आपको मिलेगा। So this is a complex scent, यानी कि खुशबू इसकी बदलती है, उसके बावजूद भी आपको जो लॉन्जेविटी है पूरी मिलती है, अलग अलग टूट टूट कर खुशबू नहीं आती है, सब एकजुट होकर आता है और बहुत ही एंजॉयबल एक्सपीरियंस रहा है ये, बहुत ही यूनिक, अपीलिंग और बढ़िया फ्रेग्रेंस है। मुझे लगता है यंग लोग भी इसे एंजॉय करेंगे because of that fruitiness, that rich grapefruit का जो इसमें एक लशियस सा नोट है, यंग लोग भी एंजॉय करेंगे। और इसके अंदर इसके अंदर जो हर्बल नोट्स हैं, जो वेटिवर के और थोड़े से ड्राई वुडी नोट्स हैं, सीडर वुड के, और कह लीजिए कि हल्का ओक मॉस और सैंडलवुड, वो मच्योर लोग भी एंजॉय करते हैं। That's why Terre d'Hermes इतना पॉपुलर है। टेर यानी कि earth, clone of Terre d'Hermes. और मैं कहूँगा कि कलर बार वेटिवर में जिन लोगों को performance की इशू आ रही थी, इस मौसम में एक बार लगा के देखिए, अगर performance नहीं मिलती है तो this can be a better substitute. Yes, अब रसासी फतान और इसके बीच में this is a much accurate clone of Terre d'Hermes, लेकिन मैं कहूँगा कि Rasasi Fattan and this, both of these have good quality, तो आप अपने पैसे बचाएं, मुझे ऐसा लगता है, और इस फ्रेग्रेंस को लें। नाउ द नेक्स्ट वन, इसको मैंने स्प्रे भी नहीं किया अभी तक, नहीं मौका मिला था दोस्तों, अभी आपके सामने लाइव स्प्रे करेंगे। इसका नाम है Pyro. आप लोग बहुत इजीली गेस कर सकते हैं, यानी कि फायर। तो मुझे लगता है कि अर्थ की जो जो अपने नेचुरल एलिमेंट्स होते हैं उसके ऊपर इन्होंने फ्रेग्रेंसेस बनाए। Aqua, वाटर, टेर, क्या नाम है, Terra यानी कि earth, and then we got pyro. Let's spray it on. Definitely clone होगा। अब किस फ्रेग्रेंस का क्लोन है मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको बताने के लिए। हम्म, दुनिया भर का एम्ब्रॉक्सन, मिठास, बहुत ही ज़्यादा मीठा है ये फ्रेग्रेंस, बहुत synthetic, not in a bad way. मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ कि सिंथेटिक यानी कि घटिया लग रहे हैं notes, but this is a common sort of perfume जो मार्केट में डिज़ाइनर्स नाइन्टीज़ की याद दिला रहा है, अर्ली टू थाउजेंड्स की याद दिला रहा है। Sharp, sweet smelling. Actually मैं आपको एक्यूरेटली थोड़ा सा इसमें साबुन के भी नोट्स हैं। इस टाइप के फ्रेगरेंसेस मुझे बिल्कुल पसंद नहीं दोस्तों, बट इसमें एम्ब्रॉक्सन भर भर के है, बहुत ही ज़्यादा मीठा शार्प पेंसिल शेविंग वाली नोट है। मुझे लगता है कि हल्का सा लेदर का भी टच है। एक फ्रेगरेंस की मुझे याद आ रही है, वो है सी एच मैन का Prive, but I am not sure कि उसका ही ये क्लोन है। ये फ्रेगरेंस अप क्लोज इतना पसंद नहीं आ रहा है, लेकिन जो लोग आपको दूर से स्मेल करेंगे उनको ये फ्रेगरेंस अच्छा लगेगा। I don't know ये किस परफ्यूम का क्लोन है, बट ये परफ्यूम I am sure कि आप लोगों ने सूंघ रखा होगा। रसासी हवस टाइप के भी इसमें एलिमेंट्स हैं, वो जो शार्प पेंसिल शेविंग वाले जो नोट्स आते हैं उसके साथ वो शार्प नाक को चुभने वाला एम्ब्रॉक्सन, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि पाइनएप्पल का इस्तेमाल है। पाको रबान प्योर एक्सेस, पता नहीं वो फ्रेगरेंस मेरे दिमाग में आ रहा है, और सी एच मैन प्रीवे। इसमें मिठास भी है, थोड़ा सा ये फ्रेगरेंस ड्राई डाउन करते वक्त थोड़ा सा चेंज हो रहा है, हल्का सा मुझे इसमें जेरेनियम के एलिमेंट्स मिल रहे हैं, यानी कि हल्का सा इसका जो मिड नोट्स में जो वो हल्की हल्की खुशबू आ रही है, फ्लोरल सी आ रही है, जो अपने एब्स्ट्रैक्ट से फ्लोरल्स होते हैं जिनको हम पिन पॉइंट नहीं कर सकते। जैसे अतर में आप बता सकते हैं क्या ये गुलाब की खुशबू है, ये जास्मिन की खुशबू है, ये रजनीगंधा की खुशबू है, बट परफ्यूम में थोड़ा मुश्किल हो जाता है बताना। This fragrance is not too enjoyable, but it is definitely something जो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा चेंज करेगा। थोड़ा सा मुझे जॉन पॉल गोतियर की भी फ्रेगरेंसेस की याद आ रही है, but this is not Le Male, hundred percent not Le Male. Maybe उसके जो फ्लैंकर्स हैं उस तरीके की खुशबू कह सकते हैं हम। फ्रेगरेंस जैसे जैसे ड्राई डाउन कर रही है, I am finding it much better, बहुत ही इम्प्रूव्ड खुशबू वो भी हो गई इसकी। So I feel this is a very nice complex blend. Initially आपको नाक को चुभ सकता है। अब ब्लडी शनल में क्या है, वो भी इनिशियली नाक को चुभता है, बट ड्राई डाउन में कुछ एंजॉय करने लायक बचता ही नहीं है। अगर आप पाफा वर्जन लगा रहे हैं तो अलग चीज़ है, बाकी जो उसके दो फ्रेगरेंसेज हैं वो इतने एंजॉयबल नहीं है क्योंकि बहुत ही सटल है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, और मुझे लगता है कि एक एवरी डे सेंट के जैसे इस्तेमाल किया जाता है वो कहीं भी इंटरनेशनली भी, तो वो चीज़ आपको नहीं मिला। अपने इंडियन वेदर में, अपने इंडियन कंडीशन में हमें थोड़ा सा you know थोड़ा सा थिक सेंट्स पसंद है जिसमें से कुछ खुशबू तो निकले, लगाए तो ऐसा लगे तो हमने कुछ लगाया, तो this is one of those scents.
Definitely for the young perfume lovers I don't think it is a mature scent, but अगर आप में पेशेंस है, आप इसकी सिंथेटिक ओपनिंग को बर्दाश्त कर सकते हैं, तो dry down will give you this lovely fruity pineapple ही कहूँगा मैं, एप्पल फाइन पाइनएप्पल टाइप की जो चिपचिपी सी जो कैंडी लाइक मीठी खुशबू है वो थोड़ी सी प्रोमिनेंट हो जाएगी। एक हल्का सा वनीला का नोट आ रहा है, बहुत ही हल्का सा वनीला का नोट आ रहा है, a little bit of rose I would say, but that ambroxan is just hurting my mind. It is something like Dior Sauvage. कहीं ये Dior Sauvage Elixir का क्लोन तो नहीं है? I don't know. It does smell like Dior Sauvage Elixir. वो ambroxan, वो initial sharpness. I think this is a clone, clone of Dior Sauvage Elixir. जैसा मैंने आपको बताया कि मैंने कुछ तो फ्रेग्रेंस रिलेटेबल है इसमें, आपको ये ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल सिंथेटिक कॉम्पोजिशन है, बट आप देख रहे हैं ना कि it is a confusing composition, यानी कि this is a work of modern art. ये क्लासिकल नहीं है कि इसमें हर एक चीज़ जो आपको you know अलग अलग स्टेप्स पर बहुत स्मूथ एजेस मिलेंगे, थोड़ा सा sharp. It is like fast food, this is not अपना ढाबे का खाना natural with natural flavours with rich मक्खन घी व्हाटएवर लस्सी, वो चीज़ नहीं है इसमें, but this is appealing, people will love it. I think this is a clone of Dior Sauvage Elixir. Correct me if I am wrong, and I am sure कि बहुत सारे रिव्यूज होंगे बाहर, but this fragrance is improving और डिफ्यूजन बढ़ता जा रहा है। That ambroxan is really helping this fragrance to grow. So this is a soapy fragrance initially, a sweet soapy fragrance, और जैसे जैसे ये फ्रेग्रेंस ड्राई डाउन कर रहा है, इसके बाकी एलिमेंट्स जो मैंने आपको बताया, एक हल्का सा फ्लोरल हार्ट नोट आ रहा है, वो एप्पल पाइनएप्पल टाइप का कॉम्बिनेशन जो आपको क्रीड एवेंटस में भी मिलता है, जो आपको निशाने हाजीवत में भी मिलता है, वो चीज़ यहाँ पर मिल रही है। And the dry down is soapy, musty, मिठास with sort of that marine punch, हवास, कितनी सारी खुशबू है ना। So this is Dior Sauvage Elixir clone. बाप रे, ये काफ़ी पावरफुल सेंट है। दियोर सवाज एलिक्सर लगा के भी ऐसा ही फील होता है दोस्तों। बट जैसा मैंने कहा ना आपको, ड्राई डाउन में इवॉल्व होता है, कह लीजिए स्मूथ आउट होता है, थोड़ा वेल बैलेंस हो जाता है, इसीलिए इस पर बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं। तो young boys, as I said, you will definitely love this scent. Even people who are looking for a flashy scent, भाई हमको नहीं मतलब है आर्ट से, हमें आर्टिस्टिक फ्रेग्रेंसेस मत दिखाइए इस टाइप के, हमें ऐसे फ्रेग्रेंस दिखाइए भाई जिसको हमको लगाएं तो कॉम्प्लीमेंट्स मिले। Then go for this scent which is Pyro. Good theme they have selected, क्योंकि बहुत ही पॉपुलर क्लोन दियोर सवाज एलिक्सर का। And then you got Aqua which is a clone of Bleu de Chanel, and then we got Terre d'Hermes से इंस्पायर्ड Terra.
बहुत ही बढ़िया तीनों फ्रेग्रेंसेस इसलिए मैं बढ़िया बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर दो फ्रेग्रेंसेस मुझे बहुत पसंद आए, स्पेशली जो टेडी एरमेस का क्लोन है। फिर दूसरे नंबर पर डेफिनेटली मैं Pyro को लूँगा जो दियोर सवाज एलेक्सर का एक बढ़िया क्लोन है, क्योंकि हमने इसके पहले मिडिल ईस्ट ब्रांड से जो इसका क्लोन देखा है जो लताफा असद है, उसमें थोड़ा सा बार्बर शॉप एलिमेंट मिला दिया था। यहाँ पर वो बार्बर शॉप एलिमेंट आपको नहीं मिलेगा, straight up Dior Sauvage Elixir. And then we got the Bleu de Chanel cologne which is not that inspiring. Price point के लिए ठीक है बट performance नहीं मिलने वाली, तो it is your call. Definitely इन तीनों फ्रेग्रेंसेस को ट्राई कीजिए, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। वीडियो लंबा हो गया कि तीनों फ्रेग्रेंसेस कैसे लगे। और जब मार्केट में हम जाते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं ना छुपी हुई होती हैं, छुपे रुस्तम, तो this is the छुपे रुस्तम ऑफ फ्रेग्रेंस वर्ल्ड। बात करेंगे इसकी। चलिए तब तक के लिए take care, good bye, stay strong. जल्द मिलते हैं, जुड़े रहिए इस चैनल से जिसका नाम है Perfume Guru. सब्सक्राइब कर लीजिए यार, वीडियोस को थोड़ा शेयर कीजिए ताकि थोड़ा सा जो हल्ला हंगामा हो, थोड़ा सा चैनल बढ़े, ऊपर जाए, है कि नहीं। चलिए फिर मिलते हैं दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।